2001 में सिंघम की फर्स्ट मूवी आई थी और उस मूवी के बाद सिंघम के कैरेक्टर की जो पॉपुलैरिटी थी वो नेक्स्ट लेवल पे चली गई थी। एंड फाइनली आज सिंघम की थर्ड मूवी और रोहित शेट्टी के कॉप यूनिवर्स की फिफ्थ मूवी SinghamAgain का ट्रेलर आ चुका है, जो कि इस कैरेक्टर की स्टोरी को और आगे लेकर जाता है। और ट्रेलर से साफ है, क्लियर है भाई, एक्सपेक्टेड है कि आपको रोहित शेट्टी के यूनिवर्स से, रोहित शेट्टी की मूवी से जो मिलती है वही यहाँ मिलने वाली है। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि आपको एक्शन चाहिए तो एक्शन है, बहुत सारा एक्शन है। वन लाइनर्स चाहिए, कॉमेडी पंचेस चाहिए, वो भी है। एंड ऑब्वियसली आपको गाड़ी उड़ते हुए चाहिए तो वो भी है यहाँ, और वो भी नेक्स्ट लेवल पर ही है। एंड ऑनेस्टली हेलीकॉप्टर का ऐसा सीन मैंने तो एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो हाँ, ये मूवी एक्शन को, एंटरटेनमेंट को नेक्स्ट लेवल पे तो लेके जाने वाली है। ट्रेलर से ये फील होता है, वाइब तो आता ही है, which means कि ये ट्रेलर, ये मूवी प्रॉमिस करती है एक तगड़ा फुल ऑन थिएटर एक्सपीरियंस, जहां कह सकते हो कि हमें लार्जर देन लाइफ कॉप्स की स्टोरीज मिलने वाली है, जिसका सेंटर होगा अपना सिंघम। पर्सनली अगर मैं ये बताऊं कि मुझे सबसे ज्यादा क्या अच्छा लगा ट्रेलर में, तो वो था Ramayana का रेफरेंस। Ramayana की स्टोरी लाइन को बहुत ही क्रिएटिव वे में यहाँ अडेप्ट करने की कोशिश की गई है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में दिखाने की कोशिश की गई है। इवन कई सारे हमें पैरेलल्स दिखाए जाते हैं ट्रेलर में, Ramayana के कई सारे सीन्स भी यहाँ दिखाए जाते हैं, जो कि कह सकते हो कि बड़े स्क्रीन पे देखने में भाई बढ़िया तो लगेगा। और सेकंड चीज जो पर्सनली मुझे पसंद आई वो था सिंघम का फैमिली एंगल, जो कि बहुत टाइम से मिसिंग था। सिंघम का कैरेक्टर जो है वो प्रॉपर फैमिली मैन हो चुका है, बीवी है, बच्चे हैं। एक तरह से सिंघम वन की स्टोरी को यहाँ आगे एक्सटेंड किया गया है और प्रॉपर टाइम लाइन को भी कंसीडर किया गया है। मतलब आपको फील होगा कि हाँ भाई, फर्स्ट मूवी जो 2011 में आई थी उससे अच्छा खासा टाइम यहाँ गुजर चुका है। और इससे कह सकते हो कि कॉप यूनिवर्स में जो एक मिसिंग फैमिली टच था वो आ जाता है। तो इससे कह सकते हो कि सिंघम नाम के ब्रांड के साथ भाई पक्का मसाला मूवी ऑडियंस जो है वो तो आएगी ही आएगी, साथ ही फैमिली ऑडियंस जो है वो भी खींची चली आएगी, क्योंकि हमें यहाँ एक प्रॉपर फैमिली स्टोरी भी देखने को मिलेगी। और भाई अजय देवगन का जो स्क्रीन प्रेजेंस है, जो उनके कैरेक्टर का वाइब है, भाई वो तो नेक्स्ट लेवल का है ही, उसमें कोई डाउट है ही नहीं। सिंघम का कैरेक्टर ही इतना एपिक है। और भाई साथ ही में जब यहाँ टीम अप हो जाए रणवीर सिंह के सिम्बा के साथ, अक्षय कुमार के सूर्यवंशी के साथ, तो एक नेक्स्ट लेवल का एक्सपीरियंस तो आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हो। भाई ये एक्सपीरियंस हमने सूर्यवंशी में किया ही था। और यहाँ दीपिका के कैरेक्टर के साथ एक फीमेल कॉप को इंट्रोड्यूस किया गया है, जो कि एक अलग टच मिल सकता है यहाँ मूवी को। फिर उसके साथ टाइगर श्रॉफ कह सकते हो कि एक्शन में एक नया एलिमेंट ऐड कर सकते हैं। बट पर्सनली मैं यहाँ सरप्राइज हुआ अर्जुन कपूर के कैरेक्टर के लिए। वो एक्सपेक्ट नहीं किया था कि उनका लुक यहाँ कुछ ऐसा होने वाला है। लिटरली उनकी जो वाइब है वो साइको टाइप की फील होती है, और उनका लुक तो मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया। मैं लिटरली ये लुक देखने के बाद पर्सनली एक्साइटेड हूँ उनका परफॉर्मेंस देखने के लिए एंड एक एपिक लेवल के कमबैक के लिए। भाई आपको पता ही होगा कि आजकल मूवीज में विलन्स काफी ज्यादा पॉपुलर हो रहे हैं एंड मे बी हम लोग अर्जुन कपूर को अंडर एस्टिमेट कर रहे थे, और यहाँ उनके स्ट्रॉन्ग कमबैक की पॉसिबिलिटी तो दिखती है। ओवरऑल ये जो पूरा ट्रेलर है, ये जो पूरी टीम है, वो अपने एक्शन से, अपने डायलॉग से नॉस्टैल्जिया देते हैं। जो कॉप यूनिवर्स को स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे होंगे उन्होंने ये नोटिस भी किया होगा। एंड I am sure ये मूवी एक तगड़ा थिएटर एक्सपीरियंस तो देने वाली है। आपके क्या थॉट्स हैं, आप क्या सोचते हो, कमेंट में जरूर बताना। मैं मिलता हूं आपको फिर से किसी और रिव्यू के साथ। टिल then, be desi, be nerd.